Hello dear students, welcome to our channel. मेरा नाम है Heena Mistry और हम आज शुरुआत करने वाले हैं chapter number 3 Indian Financial System, जो है आपके Commerce 4 सब्जेक्ट में, जो है SYBCom में। ठीक है, अभी ये जो हमने सब्जेक्ट शुरुआत की थी उसमें पहले दो चैप्टर्स जो हमने पढ़े वो थे हमारे प्रोडक्शन से रिलेटेड, इन्वेंट्री के बारे में थे, इन्वेंट्री मैनेजमेंट के बारे में। एंड उसके बाद हमने uh, एक चैप्टर किया जो है जो था हमारा क्वालिटी के बारे में। ठीक है, क्वालिटी के लिए हमने काफ़ी सारी चीज़ें वहाँ पे पढ़ी, क्वालिटी मैनेजमेंट। लेकिन अभी ये जो चीज़ें हमने पढ़ी उसके सिवाय अभी हमें इस चैप्टर से कुछ नए कॉन्सेप्ट्स पढ़ने हैं। ठीक है, चैप्टर नंबर 3 शुरुआत करेंगे, लेक्चर नंबर 1 रहेगा आज हमारा चैप्टर नंबर 3, जिसका नाम है Indian Financial System. चलिए अभी बिजनेस की बात करें तो कोई भी बिजनेस शुरू हो रहा है, ठीक है, बिजनेस शुरू हो रहा है तो उसे सबसे पहली चीज़ कौन सी चाहिए होगी? पैसे। पैसे चाहिए होंगे, फाइनेंस। ठीक है, कोई इंडिविजुअल बिजनेस शुरू करना चाहता है या फिर हम कहें कोई पार्टनरशिप है या कोई कंपनी शुरू हो रही है, पैसे चाहिए भाई तो ही काम हो पाएगा, आगे बिजनेस बढ़ पाएगा। ठीक है, तो हम कहेंगे कि फाइनेंस की रिक्वायरमेंट होती है। तो अभी ये जो बिजनेस है शुरू हो रहा है या फिर एग्जिस्टिंग बिजनेस है वो एक्सपांड करना चाहता है, ठीक है, कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस चल रहा है, वो अभी सोच रहा है कि चलो अभी हमें और ग्रो होना है, एक्सपांड होना है। ठीक है, कोई बिजनेस की 3 ब्रांचेस है ऑलरेडी, दूसरी 2 ओपन करनी है लार्ज स्केल पे, तो फिर वहाँ पे भी पैसे चाहिए होंगे, वहाँ पे भी फाइनेंस चाहिए होगा। ठीक है, तो अभी ये जो हम फाइनेंस की बात करते हैं तो भाई बिजनेस के लिए वो फाइनेंस, वो पैसा आएगा कहाँ से, कहाँ से आएगा हम सोचें तो एक तो कंपनी क्या कर सकती है, बिजनेसेस क्या कर सकते हैं, सिक्योरिटीज़ इशू करते हैं, ठीक है, शेयर्स इशू करेंगे, डिबेंचर्स इशू कर सकते हैं, ठीक है, उसके ज़रिए पैसे आते हैं। दूसरा हम बात करें तो बैंक से या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस से लोन ली जा सकती है, उस तरीके से पैसे आ सकते हैं। ठीक है, तो ये जो सारी चीज़ें हैं अभी अपनी कंट्री में हम कहें जितने भी बिजनेसेस चल रहे हैं वो इसी तरीके से चल रहे हैं। ठीक है, इसी तरीक़ों से उनके पास फाइनेंस आ रहा है, पैसे आ रहे हैं। ठीक है, तो ये जो पूरा पूरी चीज़ें हो रही है, ठीक है, सिक्योरिटीज़ इशू की, पैसे आए कंपनी के पास, कंपनी शुरू हो गई और ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, लोन्स लिए गए। ठीक है, तो ये जो पूरा सिस्टम चल रहा है उसे हम फाइनेंशियल सिस्टम कह सकते हैं कि भाई हमारा जो Indian Financial System है उसकी वजह से ही बिजनेसेस सही से स्मूथली चल पा रहे हैं। ठीक है, तो अभी इस चैप्टर में हमें मेनली अभी ये जो चीज़ें हमने पढ़ी कि सिक्योरिटीज़ इश्यू होती है, पैसे आते हैं कंपनी के पास, एंड दूसरा हमने पढ़ा लोन्स भी लिए जा सकते हैं, तो यहाँ पे हमारा मेन फोकस रहेगा जो सिक्योरिटीज़ इश्यू होती है उसके बाद वो और ट्रेड भी होती है इन्वेस्टर्स के बीच में। ठीक है, तो वो सारी चीज़ों पे ज़्यादा फोकस रहेगा और उसे ही हम फाइनेंस मार्केट कह सकते हैं। ठीक है, तो अभी यहाँ पे हम <clears throat> फाइनेंशियल सिस्टम के अंडर ज़्यादातर फाइनेंशियल मार्केट, फाइनेंस मार्केट के बारे में स्टडी करने वाले हैं। <clears throat> सो, शुरुआत करते हैं chapter number 3 Indian financial system. Now सबसे पहले हम यहाँ पे टॉपिक्स देख लेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक्स हमें स्टडी करने हैं यहाँ पे। सो Indian Financial Market, जिसके अंदर सबसे पहले स्ट्रक्चर पढ़ेंगे हम कि फाइनेंशियल मार्केट का स्ट्रक्चर क्या रहेगा, Money Market, कैपिटल मार्केट देखना है हमें। नेक्स्ट इज प्राइमरी मार्केट क्या होता है वो पढ़ेंगे। उसके बाद आएगा आईपीओ प्रोसीजर। आईपीओ हम सबने सुना है, ठीक है, तो उसका प्रोसीजर क्या रहता है वो देखना है। डीमटीरियलाइजेशन प्रोसेस देखना है। Role of depositories that is NSDL and CDSL, इन दोनों के क्या रोल है फाइनेंस मार्केट में वो पढ़ेंगे। अभी उसके बाद जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा टोटली सेबी से रिलेटेड। ठीक है, सेबी से रिलेटेड रहेगा, securities and exchange board of India. उसमें हम उसके फंक्शंस करने वाले हैं सबसे पहले। उसके बाद हम करेंगे investors protection measures of SEBI. SEBI ने इन्वेस्टर्स के प्रोटेक्शन के लिए क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं। उसके बाद स्टॉक एक्सचेंज फंक्शंस, स्पेक्यूलेटर्स, ये चीज़ें देखेंगे। एंड उसके बाद लास्ट जो टॉपिक आने वाला है क्रेडिट रेटिंग के बारे में आने वाला है। सो क्रेडिट रेटिंग में उसके हम एडवांटेजेस पढ़ेंगे। क्रिसिल, केयर एंड आईसीआरए ये क्या होता है, सारी चीज़ें डिटेल में करेंगे उस टॉपिक में। चलिए तो अभी शुरुआत करते हैं इस चैप्टर की। सबसे पहले उन लोगों ने structure of Indian financial market के बारे में हमें बताया है कि जो हमारे इंडिया का हम फाइनेंशियल मार्केट कहते हैं तो क्या स्ट्रक्चर, उसका स्ट्रक्चर का मीनिंग पहले तो समझाया है हमें। So the economic development of a nation Largely depends on the existence of sound financial system. देखिए, कोई भी कंट्री की हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करें तो किस पे डिपेंड करेगा? उस कंट्री की फाइनेंशियल सिस्टम कितनी स्ट्रॉन्ग है। ऑफ कोर्स बहुत अच्छी फाइनेंशियल सिस्टम है तो वहाँ पे बिजनेसेस बहुत अच्छे से डेवलप हो गए और साथ ही साथ इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी बहुत अच्छा आएगा। So the financial system provides funds for the production and distribution of goods and services, which in turn facilitates economic growth of a nation. Financial system क्या करता है? Provides funds. Fund पैसे जो बहुत ज़रूरी है बिजनेसेस के लिए। क्यों ज़रूरी है? प्रोडक्शन एक्टिविटी करनी है, डिस्ट्रीब्यूशन करना है, ठीक है। आगे के चैप्टर्स में जो हम पढ़ रहे थे प्रोडक्शन के बारे में, इन्वेंट्री मैनेजमेंट सही से हो रहा है, सारी चीज़ें हो रही, तो भाई उन चीज़ों के लिए पैसे चाहिए ना, फंड्स। तो वो फंड कहाँ से मिलेगा? फाइनेंशियल सिस्टम से मिलने वाला है, ठीक है। अब ये चीज़ें, अब बिजनेसेस सही सही चल रहे हैं तो उसकी वजह से क्या होने वाला है? Economic growth of a nation, यानी कि बिजनेसेस खुद प्रॉफिट करेंगे, अच्छा आगे आ, आगे वो खुद आएंगे, साथ ही और लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी, उनकी इनकम बढ़ेगी, ठीक है। कंट्री में पॉवर्टी कम होगी, लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंक्रीज होगा, कस्टमर को अच्छे प्रोडक्ट सर्विसेज मिलेगी। ठीक है, ये सारी चीज़ें पॉसिबल है अगर कंट्री का फाइनेंशियल सिस्टम बहुत अच्छा है तो। Now the financial system consist of financial system. अब ये जो हम सिस्टम सिस्टम बोल रहे हैं तो भाई फाइनेंशियल सिस्टम किन चीज़ों से बनेगा? Consist of financial markets and institutions which support the system. देखिए, एक तो फाइनेंशियल मार्केट के ज़रिए पैसे आएंगे बिजनेस के पास, दूसरा आएगा इंस्टीट्यूशंस, ठीक है, यानी कि इंस्टीट्यूशंस यानी कि बैंक वगैरह जो इंस्टीट्यूशंस रहते हैं जहाँ से बिजनेसेस लोन ले सकते हैं, तो वहाँ से फंड आएगा एंड फाइनेंशियल मार्केट से आएगा। So efficient functioning of financial system enables proper flow of funds from investor to productive activities. देखिए, अब ये फाइनेंशियल सिस्टम सही सही जा रहा है, यानी कि हम फाइनेंशियल मार्केट की बात करें तो भाई कंपनी ने शेयर्स इशू किए हैं, सिक्योरिटीज़ इशू की है, तो सामने क्या हो रहा है, लोग उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, या अदर इंस्टीट्यूशंस या बिजनेसेस वगैरह उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो उसके ज़रिए पैसे जनरेट हो रहे हैं, ठीक है। तो इन्वेस्टर के पास से पैसे जा रहे हैं बिजनेस के पास और प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ हो रही है, ठीक है, आ, कुछ अच्छा हो रहा है ना, प्रोडक्टिविटी, वैल्यू एडिशन हो रहा है। सो, ये बात हो गई स्ट्रक्चर की।
मीनिंग की। Now the structure of financial market, अभी हम फाइनेंशियल मार्केट की ही बात करेंगे। So the structure of financial markets, देखिए financial markets can be divided into two groups. इस मार्केट को हमें दो पार्ट में, दो पार्ट में हम लोगों ने डिवाइड किया है। एक रहेगा Money Market एंड दूसरा रहेगा कैपिटल मार्केट। देखिए money market and capital market. अभी बिजनेस में हमने कहा फंड की रिक्वायरमेंट होती है, वो फंड्स मिल जाते हैं, सो बिजनेसेस ग्रो करते हैं, प्रोडक्टिव एक्टिविटीज़ होती है, ठीक है, इन्वेस्टर्स पैसे इन्वेस्ट करते हैं बिजनेस के सिक्योरिटीज़ में, सही बात है। लेकिन अभी ये जो फंड्स हम कहें बिजनेसेस को जो रिक्वायरमेंट है वो अलग-अलग पर्पस के लिए उसका ड्यूरेशन अलग-अलग हो सकता है, ठीक है। जैसे कभी-कभी बिजनेसेस को ऐसे हो जाता है कि कुछ समय के लिए पैसों की शॉर्टेज है, रिक्वायरमेंट है, ठीक है, तो वो उतने समय के लिए ही उनको फंड चाहिए। दूसरा ऐसे हो सकता है कि बिजनेसेस को लॉन्ग टर्म के लिए फंड चाहिए, ठीक है, नए ब्रांच ओपन करने हैं, वहाँ पे फिक्स्ड एसेट लाना है, बनाना है, तो भाई लॉन्ग टर्म के लिए पैसे चाहिए। तो दोनों चीज़ें अलग हो गई। तब यहाँ पे उन लोगों ने दो पार्ट में डिवाइड किया है, एक है Money Market, दूसरा है capital market. So money market which provides short term funds that is up to one year. Money market के ज़रिए क्या होगा, शॉर्ट टर्म के लिए पैसे आएंगे बिजनेस के पास, ठीक है। शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट है कि मान लो परचेस करना है या आ, कोई छोटा मोटा मशीनरी लेना है या कोई भी और रिक्वायरमेंट जो शॉर्ट टर्म पर्पस के लिए है, तो Money Market के ज़रिए पैसे आ सकते हैं। दूसरा capital market which provides long term fund that is more than one year. अब यहाँ पे Money Market यानी अप टू वन ईयर के लिए पैसे लिए जाएंगे एंड दूसरा आता है कैपिटल मार्केट यानी कि मोर देन वन ईयर, एक साल से ज़्यादा की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, तो पैसे आएंगे जिस थ्रू उसे हम कहेंगे कैपिटल मार्केट। चलिए, तो ये दोनों का कॉन्सेप्ट क्लियर है ना। आगे बढ़ते हैं और थोड़ा डिटेल में देखते हैं कि फाइनेंशियल मार्केट जो हमने दो पार्ट यहाँ पे पढ़ लिए, एक है Money Market, दूसरा है capital market. So money market में और आगे उसका क्लासिफिकेशन किया गया है दो पार्ट में, यानी कि अनऑर्गेनाइज्ड Money Market एंड दूसरा ऑर्गेनाइज्ड।
Money Market में दो पार्ट हो रहे हैं, ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड। ठीक है, इसका मीनिंग हम करते हैं डिटेल में आगे। ऑर्गेनाइज यानी कि हम क्या, अब हम किसी इंसान की बात करें कि कोई इंसान है सही सही ऑर्गेनाइज्ड है कोई इंसान, तो हम क्या कहेंगे कि भाई वो अपने का सारे काम अच्छे से सिस्टमेटिकली करता है, सारे रूल्स फॉलो करता है। या फिर हम ऐसा कहें कोई एक इंसान है वो अनऑर्गेनाइज है, यानी कि कोई सिस्टम फॉलो नहीं करता, कोई रूल्स फॉलो नहीं करता, वैसे उस तरीके से। तो हम मार्केट की भी बात करें सो ऑर्गेनाइज में क्या होने वाला है, काफ़ी सारे रूल्स फॉलो किए जाएंगे। अनऑर्गेनाइज में क्या होगा, ज़्यादातर रिस्ट्रिक्शंस नहीं होंगे, ठीक है, काफ़ी सारे रूल्स यहाँ पे नहीं होंगे। तो ये बात हो गई Money Market की। नाउ कैपिटल मार्केट का क्लासिफिकेशन रहेगा corporate securities market, government securities market and term loan. ये कैपिटल मार्केट का क्लासिफिकेशन है। अभी हम सबसे पहले शुरुआत करते हैं Money Market से। Money Market के बारे में समझते हैं। नाउ Money Market, हमने देखा कि ये शॉर्ट टर्म फंड प्रोवाइड करता है बिजनेसेस को। So it is a market for short term funds that is for a period up to one year. Short term तो फिर शॉर्ट टर्म यानी कितना, तो अप टू वन ईयर, ठीक है, तब तक के लिए बिजनेसेस को फंड ज़रूरत है, up to one year. Now the funds generated from money market can be utilized for working needs of the issuer or borrower. Working needs यानी कि डे टू डे लाइफ में जो भी एक्सपेंसेस हो रहे हैं, खर्चे आ रहे हैं, ठीक है, बिजनेस के वर्किंग में जो रूटीन एक्सपेंसेस हो सकते हैं, लाइबिलिटीज़ हो सकती है, उसके लिए जो पैसे रिक्वायरमेंट है और उसके लिए जो फंड जनरेट किए जा रहे हैं, तो वो हम अंडर Money Market उसे कंसिडर करेंगे। ना the money market can be divided into two groups. दो ग्रुप में Money Market को डिवाइड किया है। सबसे पहला आता है अनऑर्गेनाइज्ड एंड दूसरा है ऑर्गेनाइज्ड, दो पार्ट में, ठीक है। अभी सबसे पहला हम पढ़ते हैं अनऑर्गेनाइज्ड। अनऑर्गेनाइज्ड Money Market यानी कि ऐसा मार्केट जहाँ पे ज़्यादातर कोई रूल्स फॉलो नहीं हो रहे। अभी रूल्स यानी कि किस चीज़ों के रिलेटेड रूल हो सकते हैं, तो अभी पैसे, बिजनेस है, पैसे ले रहा है मार्केट से, ठीक है, लोन ले रहा है, तो फिर रेट ऑफ इंटरेस्ट का रूल हो सकता है, ठीक है, जो लोन का जो अमाउंट है उसके लिए रूल हो सकता है। तो ये सारे काफ़ी सारे रूल्स हो सकते हैं, तो वो रूल्स यहाँ पे फॉलो नहीं होते। अभी ये जो हम रूल्स की बात करेंगे तो वो रूल्स कौन बनाएगा, गवर्नमेंट बनाएगी, यानी कि आरबीआई कुछ रूल्स बनाएगी, पर वो रूल्स यहाँ पे फॉलो नहीं होंगे अनऑर्गेनाइज्ड Money Market में।
So now in unorganized money market there are no standardized rules and regulations relating to financial dealings. No standardized rules. Standardize यानी कि एक फिक्स रूल बन गया है जिसे सबने फॉलो करना ही है, ठीक है। जैसे हम कहें कमर्शियल बैंक्स के लिए कुछ रूल्स है, तो भाई सारी कमर्शियल बैंक ने वही रूल एग्जैक्टली फॉलो करना ही है, स्टैंडर्डाइज हो गया है। तो वैसा यहाँ पे कोई स्टैंडर्डाइज रूल नहीं होता, ठीक है, थोड़ा आगे पीछे होते रहता है। Now the participants in unorganized money market do not follow regulations of RBI. देखिए ये लोग आरबीआई के रूल्स रेगुलेशन को फॉलो नहीं करते relating to rate of interest, margin money, capital adequacy ratio etcetera. ठीक है, ये सारे रूल्स अनऑर्गेनाइज्ड Money Market में फॉलो नहीं किए जाएंगे। जो पर्सन यहाँ पे लोन uh, दे रहा है, बिजनेस इसको फंड प्रोवाइड कर रहा है, तो वो ये रूल्स फॉलो नहीं करेगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट का रूल हो या फिर मार्जिन मनी कितना रखना है या फिर कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो हम जो कहते हैं वो mainly capital adequacy ratio bank के केस में आता है, जहाँ पे आ, देखा जाता है कि बैंक उसके लायबिलिटीज़ कितना अच्छे से पे कर सकती है, ठीक है। तो वो जो रेशियो निकाला जाता है कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं होगी। Now the unorganized money market includes following participants. अभी अनऑर्गेनाइज्ड Money Market से किस तरीके से फंड जनरेट किए जा सकते हैं? सबसे पहला आता है मनी लेंडर्स, ठीक है। Money lenders lend money to individuals normally at high interest rates. ठीक है, हमने काफ़ी समय देखा होगा कि कभी-कभार कोई छोटा-मोटा बिजनेस शुरू हो रहा है तो वो लोग बैंक से लोन लेने नहीं जाते, मनी लेंडर के पास से ले लेते। यानी कि ऐसा इंसान या फिर कोई ग्रुप हो सकता है कि जो लोग क्या करेंगे, पैसे देंगे, लोन देंगे इंटरेस्ट पे, लेकिन वो इंटरेस्ट हाई होगा, ठीक है, high rate of interest payment करना होगा। नेक्स्ट इज इंडिजीनियस बैंकर्स, ठीक है, अभी इंडिजीनियस बैंकर यानी कि ये लोग भी लोन प्रोवाइड करेंगे, लेकिन फ़र्क क्या है यहाँ पे कि ये लोग जो है वो डिपॉजिट्स भी एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है, ये लोग डिपॉजिट एक्सेप्ट नहीं करते मनी, मनी लेंडर्स, ये लोग एक्सेप्ट करेंगे, डिपॉजिट्स भी लेंगे एंड लोन भी देंगे। Now, uh, uh, indigenous banker operate like money lender, but they also accept deposit from public. ये लोग डिपॉजिट भी एक्सेप्ट करते हैं पब्लिक के पास से। Now next is chit funds. Collect funds from members and others and provide loans to its members and others. ये जो चिट फंड हम कह सकते हैं वो हमने काफ़ी समय देखा होगा कि जो छोटे-मोटे सोसाइटीज़ होते हैं, हाउसिंग सोसाइटीज़ या फिर हम कहें ऑफिस में कभी कभार ऐसे होता है कि कुछ लोग होंगे ग्रुप में, ठीक है, वो ऐसा फंड क्रिएट करेंगे। अभी वो लोग क्या करेंगे, आ, वो जो मेंबर बन गए ग्रुप में, वो लोग क्या करेंगे, पैसे इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है, इस फंड में पैसे इन्वेस्ट करेंगे एवरी मंथ, और उनकी सेविंग तो हो गई। अभी उस मेंबर को, उसमें से किसी मेंबर को अगर लोन चाहिए रहती है तो फिर वो फंड से वो लोग लोन भी ले सकते हैं, इंटरेस्ट उन्हें पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये हो गया चिट फंड, ठीक है, ये बहुत ही कॉमन, काफ़ी सारे लोग करते हैं इसे। तो इसके ज़रिए भी लोन ले सकते हैं। मोस्टली यहाँ पे इंडिविजुअल्स लोन लेंगे छोटे मोटे रिक्वायरमेंट के लिए। Now next is non banking finance companies, now which are not regulated by RBI. Now NBFC, non banking finance companies जो हम कहते हैं, यहाँ से भी short term fund under money market, short term fund हम ले सकते हैं। लेकिन ये क्या रहेगा नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज, तो ये ऐसी कंपनी होगी जो कंपनीज एक्ट के अंडर रजिस्टर हुई है, ठीक है, कंपनीज एक्ट के अंडर रजिस्टर हुई है, लेकिन ये काम क्या करती है, लोन्स देने का एंड एडवांसेस लेने का काम ये करती है, ठीक है, उसे हम नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी कहेंगे। लेकिन यहाँ पे अनऑर्गेनाइज्ड Money Market में कौन सी एनबीएफसी कवर की गई है कि जो आरबीआई के रूल्स फॉलो नहीं करती, वैसी यहाँ पे इसके अंडर कवर की गई है। Now next is individual and others. अभी इसके सिवाय कहाँ से पैसे आ सकते हैं, कोई इंडिविजुअल है या फिर किसी का रेफरेंस है, ठीक है, कोई बिजनेस है, उसको पैसे की रिक्वायरमेंट है, तो भाई आ, वो किसी से पहचान में से उसने पैसे ले लिए, कोई रिलेटिव है वगैरह, लोन ले लिया, ये सिंपल है, ठीक है, और इंटरेस्ट पे कर दिया। Borrow funds from unorganised money market, ठीक है, तो ये हमने देख लिया अनऑर्गेनाइज्ड Money Market के बारे में। नाउ अभी हम आगे देखते हैं Money Market के सेकेंड टाइप में जाते हैं हम, वो रहेगा ऑर्गेनाइज्ड Money Market. अनऑर्गेनाइज्ड में हमने देखा कि कोई रूल्स ज़्यादातर वहाँ फॉलो नहीं हो रहे हैं। अभी ऑर्गेनाइज की बात करें इसका मतलब क्या, ऑर्गेनाइज Money Market में भले ही शॉर्ट टर्म रहेगा पर यहाँ पे rules and regulation of RBI follow होंगे स्ट्रिक्टली। ठीक है, तो the organise Money Market follows standardise rules. देखिए यहाँ पे standardise rules and regulations follow किए जाएंगे। Now the participants in organized money market include RBI, bank, corporate and non-banking finance companies which follow rules and regulations of government or RBI. ठीक है, अभी आगे बढ़ते हैं। The following are major instruments in organized money market. देखिए Money Market के अंडर हम शॉर्ट टर्म फंड रिक्वायरमेंट है तो वो फंड जनरेट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हम ऑर्गेनाइज Money Market की बात कर रहे हैं, तो ऑर्गेनाइज के अंदर हम कहाँ कहाँ से पैसे जनरेट कर सकते हैं। सबसे पहला आता है ट्रेजरी बिल्स। ट्रेजरी बिल्स, अभी हम बिजनेसेस की बात कर रहे हैं तो उसी तरीके से गवर्नमेंट जो हमारी है वो भी काफ़ी सारे काम कर रही है। ठीक है, काफ़ी सारी डेवलपमेंट एक्टिविटीज़ कर रही है, काफ़ी सारी चीज़ें वो भी कर रही है, तो उसे भी शॉर्ट टर्म फंड की रिक्वायरमेंट हो सकती है। ठीक है, तो अभी यहाँ पे तो treasury bills are issued by RBI on behalf of Government of India to raise short term fund. देखिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट है तो उसे पूरी करने के लिए आरबीआई क्या कर सकती है, ट्रेजरी बिल्स इश्यू करेगी। उस ट्रेजरी बिल को इन्वेस्टर्स खरीदेंगे ताकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि आरबीआई को पैसे मिल जाए। ठीक है, शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट पूरी करने के लिए। So the treasury bills are purchased by commercial banks and others. इस ट्रेजरी बिल्स को कमर्शियल बैंक भी खरीद सकती है या अदर्स कोई भी खरीद सकता है और उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकता है। Now at present government issues 91 days, 182 days and 364 days treasury bills. ठीक है, अभी जबकि हम Money Market की बात करें जैसे कि तो शॉर्ट टर्म के लिए ही है अप टू 1 ईयर, तो फिर गव-, यहाँ पे ट्रेजरी बिल्स 91 डेज़ के लिए भी इशू हो सकते हैं, 182 डेज़ के लिए भी हो सकते हैं, 364 डेज़ के लिए भी हो सकते हैं। ठीक है, और ये ट्रेजरी बिल्स, अ, ट्रेड भी किए जा सकते हैं। ठीक है, इन्वेस्टर्स को अगर सेल करना हो किसी को तो वो कर सकते हैं। तो ये बात हो गई ट्रेजरी बिल्स की। Now next one is certificate of deposit. Certificate of deposit, अभी यहाँ पे बात आएगी किसकी? Commercial bank and financial institutions. ठीक है, कमर्शियल बैंक होगी या फिर और इंस्टीट्यूशंस जो फाइनेंस में डील कर रहे हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, अभी उन्हें भी उनका जो काम चल रहा है, बिजनेस चल रहा है, सो उसके लिए उन्हें भी शॉर्ट टर्म फंड की रिक्वायरमेंट हो सकती है। ठीक है, उनकी भी शॉर्ट टर्म नीड्स हो सकती है। तो वो किस तरीके से पैसे जनरेट कर सकते हैं, फंड ला सकते हैं, वो क्या करेंगे, सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट के ज़रिए पैसे रेज करेंगे। ठीक है, it enables commercial bank and financial institutions to raise short term fund from the market for working capital needs. Of course, short term need है, working capital need है. Now the maturity period of certificate of deposit is 7 days to 1 year for commercial banks. For financial institutions, the maturity period is 1 year to 3 year. ठीक है, ये मैच्योरिटी पीरियड रहेगा, यानी कि ये जो कमर्शियल डिपॉजिट है उसमें किसी ने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है तो 7 डेज टू 1 ईयर उसका मैच्योरिटी पीरियड हो सकता है। Now certificate of deposits are issued at discount and repaid on maturity at face value. देखिए किस तरीके से ये इश्यू किया जा रहा है। ऐसा नहीं है कि जो फेस वैल्यू थी उस पर इश्यू हुआ और फिर at the time of maturity with interest pay किया गया, नहीं, ऐसा नहीं है। ये इश्यू ही डिस्काउंट पे हो रहा है। ठीक है, अभी हम बात करें सौ रुपया है, ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं, सौ रुपये फेस वैल्यू है तो वो इश्यू होगा ही नाइन्टी पे, और जब मेच्योरिटी डेट आएगी तो उस समय हंड्रेड पे कर दिया जाएगा इन्वेस्टर को। ठीक है, हंड्रेड उसे मिल जाएगा, तो वो बीच का उसका फ़ायदा हो गया। Now CDs are issued at discount and repaid on maturity at face value. Now CDs are issued to individuals, companies, public corporations, trust, etcetera. ठीक है, कोई भी इसमें इन्वेस्ट कर सकता है सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट में। ठीक है, चलिए नाउ अभी अमाउंट की बात की है उन्होंने, तो minimum amount of certificate of deposit should be 1 lakh, at least इतना तो इन्वेस्ट करना ही है, 1 lakh. Now that is minimum deposit that could be accepted from a single subscriber. एक इंसान है यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उसने एटलीस्ट 1 लाख तो करना ही होगा। Now that could not be accepted from a single buyer should not be less than 1 lakh and in multiples of 1 lakh thereafter. उसके बाद भी ज़्यादा अमाउंट हो उसे अगर इन्वेस्ट करना है तो वो अमाउंट भी रहेगा in multiples of rupees 1 lakh thereafter. One one lakh multiple में ही वो इश्यू ये इन्वेस्टमेंट करना होगा। ठीक है, चलिए तो ये बात हो गई सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट की। अभी ये सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट के ज़रिए क्या हो रहा है, commercial bank and financial institutions की शॉर्ट टर्म नीड सेटिस्फाई हो रही है। ठीक है, उन, उनके लिए पैसे जनरेट हो रहे हैं। लेकिन अभी उनके सिवाय हम बात करें, कंपनीज को भी पैसे चाहिए रहते हैं उनकी वर्किंग कैपिटल नीड के लिए, शॉर्ट टर्म फंड रिक्वायरमेंट है। तो कंपनीज क्या कर सकती है, कमर्शियल पेपर के थ्रू फंड रेज कर सकती है कि commercial paper it is issued in form of unsecured promissory notes by companies listed on stock exchange to meet working capital needs. देखिए कैसी कंपनीज इश्यू कर सकती है कमर्शियल पेपर, जो लिस्टेड है on stock exchange, unlisted companies नहीं करेगी। Now it is it is purchase by banks, financial institution and other investor. यहाँ पे भी कोई भी इंसान इन्वेस्टमेंट कर सकता है। ठीक है, ये जो कमर्शियल पेपर इश्यू किए गए हैं तो वो बैंक भी खरीद सकती है, इंडिविजुअल भी खरीद सकता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी खरीद सकते हैं एंड इन्वेस्ट कर सकते हैं। Now it is issued at a discount and repaid at its face value. Same जैसे हमने ऊपर देखा सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट में, उसी तरीके से यहाँ पे भी होगा, इश्यू ही होगा डिस्काउंट पे, इश्यू के समय डिस्काउंट होगा एंड उसके बाद at the time of maturity face value दी जाएगी, रीपे की जाएगी। Now the maturity period ranges from 7 days to 1 year. Now commercial paper is issued in denominations of 5 lakhs and multiples of 5 lakhs thereof. Now the company, वहाँ पे जो हमने 1 लाख देखा था, अभी यहाँ पे 5 lakhs की लिमिट है। The company issuing commercial paper must have tangible net worth as per last audited balance sheet of at least 4 crore.
हमने कह दिया कि चलो कंपनी जो लिस्टेड है वो कमर्शियल पेपर इश्यू करेगी, लेकिन वो अनसिक्योर्ड है, यहाँ पे हमने देखा, ठीक है। तो कोई भी इन्वेस्टर है वो सोचेगा ना इन्वेस्टमेंट करने से पहले। तो यहाँ पे एक कंडीशन क्या लगाई है कंपनीज को कमर्शियल पेपर अगर इश्यू करना है तो, कि company issuing commercial paper must have tangible net worth कितनी होनी चाहिए, at least 4 crore as per last audited balance sheet. Last जो ऑडिटेड बैलेंस शीट है उसके अकॉर्डिंगली टेंजिबल नेटवर्थ होना चाहिए एटलीस्ट 4 करोड़। अभी टेंजिबल नेटवर्थ क्या, सबसे पहले नेटवर्थ की अगर हम बात करें तो what is net worth, ठीक है, आपके असेट्स माइनस लायबिलिटीज़ कितनी हो रही है तो हम कहेंगे वो नेटवर्थ है। अभी टेंजिबल की बात करें तो ये जो नेटवर्थ हमें मिला उसमें से हम इनटेंजिबल असेट्स निकाल देंगे, ठीक है, तो तब हमें मिल जाएगा टेंजिबल नेटवर्थ। तो वो tangible net worth at least 4 crore होना चाहिए as per last audited balance sheet. तो वो ही कंपनी सिर्फ कमर्शियल पेपर इश्यू कर सकती है, ठीक है, और वो कंपनी लिस्टेड होनी चाहिए। तो ये हमने पढ़ा कमर्शियल पेपर के बारे में, जिसके ज़रिए companies short term fund generate कर सकती है। नाउ उसके बाद आता है call money market, call money market CMM, ठीक है। अभी ये कॉल Money Market क्या रहेगा, तो it is also known as inter bank call money market. It involves lending and borrowing of money on daily basis. देखिए अभी बैंक की हम बात करें, बैंक का जो काम चलता है एवरी डे, तो अभी ऑन डेली बेसिस ऐसे हो सकता है कि कभी कभार बैंक के पास एक्सेस बैलेंस अवेलेबल है, कभी कभार ऐसे हो सकता है किसी दिन पे कि बैंक के पास कम पैसे हैं, ठीक है। तो अभी यहाँ पे क्या किया जाएगा, it involves lending and borrowing of money on daily basis, यानी कि जिस दिन ज़्यादा पैसे हैं हम लेंड कर सकते हैं एंड जिस दिन कम है बोरो कर सकते हैं। So the one day loan can be renewed on next day. Stay. अभी मान लो कि एक दिन पे हमने लोन लिया हुआ है, ठीक है, और पैसे शॉर्ट पड़ रहे हैं, लोन लिया हुआ है, तो दूसरे दिन भी अगर सेम रिक्वायरमेंट है हमारी कंटिन्यू तो हम रीन्यू कर सकते हैं, यानी कि बैंक रीन्यू कर सकता है।
Now the demand for call money comes from commercial banks who are short of liquidity, whereas supply comes from the those commercial banks with excess funds and financial institution. जिस बैंक के पास कम पैसे है, of course short of liquidity है, तो वो डिमांड रेस करेगी और सामने जिसके पास एक्स्ट्रा है पैसे वो सप्लाई करेंगे, ठीक है। तो वैसे चलते रहेगा और एक दूसरे के रिक्वायरमेंट फुलफिल होते रहेंगे, ठीक है। और ये जो लोन लिया गया है वो रीन्यू भी हो सकता है ऑन नेक्स्ट डे, ठीक है। तो ये हमारी बात हो गई कॉल Money Market की, ठीक है। Now next हम बात करेंगे commercial bill market. Commercial bill market, अब ये कमर्शियल तो एक कॉन्सेप्ट जो हमने पढ़ा था, कोई एक पर्सन है जो दूसरे पर्सन पे बिल ड्रॉ करता है, ठीक है, कि वो दूसरा पर्सन फ्यूचर में पैसे देने वाला है। अभी इस पहले वाले बंदे को मान लो अभी ही अर्जेंट रिक्वायरमेंट हो गई कि हमें, मुझे पैसे चाहिए अभी के अभी, तो वो क्या करेगा, वो बैंक के पास जाके बिल डिस्काउंट कर सकता है, ठीक है। वो डिस्काउंट करने के बाद उसे उसके पैसे मिल जाएंगे। तो ये कॉन्सेप्ट हमने पहले पढ़ चुका है, पढ़े हैं हम लोग, ठीक है। तो अभी क्या होने वाला है, बैंक ने तो उस इंसान को पैसे दे दिए, अभी बैंक के पास तो ऐसे बहुत सारे बिल्स आ सकते हैं, ठीक है। अभी बैंक को मान लो पैसों की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, हमने जैसे ऊपर वाले पॉइंट में देखा था, हमने जैसे ऊपर वाले पॉइंट में यहाँ पे देखा था कि बैंक को भी रिक्वायरमेंट होती है ऑन डेली बेसिस, ठीक है। तो बैंक अगर शॉर्ट पड़ रही है, बैंक को पैसे शॉर्ट पड़ रहे हैं, तो बैंक क्या कर सकती है और आगे जाके वो बिल डिस्काउंट कर सकती है, ठीक है। किसके साथ, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वगैरह के साथ वो फिर से उस बिल को डिस्काउंट कर सकती है। यानी कि बैंक की जो शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट थी वो भी पूरी हो गई। So commercial bill market, this market deals with bills of exchange. The drawer of bill can get the bill discounted with the commercial bank. इतना कॉन्सेप्ट हमने पहले पढ़ चुके हैं कि ड्रॉअर ऑफ बिल क्या करेगा, बैंक के पास जाके बिल डिस्काउंट कर सकता है। Now the commercial banks can get the bill rediscount, rediscounted with financial institutions. अभी बैंक को भी ज़रूरत पड़ गई है वापस से, तो बैंक भी आगे जाके बिल डिस्काउंट फिर से करवा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पढ़ लिया Money Market के बारे में स्टूडेंट्स, ठीक है, जो रहेगा जहाँ पे, अ, शॉर्ट टर्म फंड्स की रिक्वायरमेंट हो तो फुलफिल हो सकती है, ठीक है। अभी नेक्स्ट हमें देखना है कैपिटल मार्केट, लेकिन उसे हम करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। कैपिटल मार्केट बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में स्टूडेंट्स। ये वीडियो पसंद आया हो तो ज़रूर से लाइक कर देना। Bye everyone.